स्वागत है आप सभी का सिविलGyan में, सपनों की इस उड़ान में स्वागत है आपका सिविलGyan में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं डेली मॉक टेस्ट दे रहा था और अपने मॉक टेस्ट को एनालाइज करने के लिए इस वीडियो को अपलोड कर रहा था, पर किसी कारणवश मैं लगातार पाँच दिन से अपना मॉक टेस्ट नहीं दे पाया था। पाँच दिनों के बाद मैंने आज मॉक दिया, क्या स्कोर आया, कैसे क्या रहा, आज आपको डिस्कस करता हूँ। तो सबसे चीज़ आपने जान, आपने सुना होगा एक वर्ड होता है कंटिन्यूअसली। आप भले ही दो घंटा पढ़ाई करो, लेकिन अगर आप कंटिन्यूअसली लगातार कोई काम करते हो तो उसमें आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। अगर आप लगातार हमारे आठ मॉक को देख रहे होंगे तो उसमें हमारे नंबर बढ़ रहे थे, पर आज हमने जब मॉक टेस्ट नाइन दिया और पाँच दिन तक मैंने मॉक नहीं दिया था, उसके बाद आज पाँचवें दिन में जब मैंने मॉक दिया नंबर हमारे कम हो गए और जो हमको टाइम लगा क्वेश्चनों को सॉल्व करने, बहुत ज़्यादा टाइम भी लगा। तो जैसे रीजनिंग है, जीएस है, या जीएस में तो वही होता है कि अगर आपको आता है तो ठीक है, नहीं आता कोई बात नहीं है। तो आपको क्या करना है, डेली मॉक टेस्ट देना है, चाहे आपके नंबर कम आए चाहे आपके ज़्यादा आए, इससे कोई नहीं फ़ायदा, इससे कोई नहीं फ़र्क पड़ने वाला, बस आपकी स्पीड बनी रहती है। तो अपनी स्पीड को रिदम में, अपने प्रिपरेशन को रिदम में बनाए रखने के लिए आपको यह काम करना ही होगा, चाहे नंबर आपके कम आए चाहे ज़्यादा आए, आपको मॉक देना ही होगा। चलो आज हम डिस्कस करते हैं कि मॉक टेस्ट नाइन में कितने मार्क्स हमारे क्या बने हैं। भैया इस वाले मॉक में हमारे मॉक टेस्ट नाइन में टोटल 104 मार्क बने हैं 200 में से, जिसमें से अगर हम बात करें कि जो आपका जो हमने रीजनिंग किया था, रीजनिंग हमने 43 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, 43 में हमने 3 रॉन्ग हो गया था और 40 मार्क्स यहाँ से हमको इंक्रीज मिले हैं। और जीएस के अंदर हमारे भी 28 प्लस नंबर हैं और उसके बाद 46 नंबर हमारे रीजनिंग जनरल इंजीनियरिंग में नंबर है। ये नंबर बहुत ही कम हो चुके हैं। सिविल इंजीनियरिंग के अंदर क्या है, नंबर आपका मेरा कम हुआ है, ठीक है। और बाकी अगर हम यहाँ पे देखें चालीस बीस अड़सठ नंबर, या हम मान सकते हैं इसको अगर निगेटिव करके पैंसठ नंबर, तो अगर पैंसठ नंबर से सत्तर नंबर के बीच में अगर आपका जीएस रीजनिंग मिला करके आ रहा है तो एक काफ़ी अच्छा स्कोर होता है, नो डाउट। बस हमको जो इंजीनियरिंग में नंबर है इसको हमारा नंबर कम से कम पैंसठ प्लस आ जाता तो आराम से हम इस वाले टेस्ट में थर्टी प्लस पहुँच जाते, लेकिन नहीं, यहाँ पे नंबर डिक्रीज हुआ है। ये नंबर क्यों डिक्रीज हुआ वो मुझको पता है। इसी प्रकार आपके भी नंबर अगर कम आते हैं तो आप खुद को, आपको खुद पता होता है कि हमारी क्या कमियाँ हैं, हमने किस वजह से हमारा नंबर कम आया है। तो और मैं एक बात यहाँ पे एड ऑन करना चाहूँगा कि आपके नंबर भले ही कम आए, चाहे हंड्रेड आए, हंड्रेड से जो भी कुछ में नंबर आए, तो आपको मॉक देना, मॉक नहीं रोकना है, मॉक आपको देते रहना। इससे आपकी स्पीड, इससे आपकी रिदम, इससे आपका जो प्रेशर होता है वो आपका हमेशा जो है बराबर रहेगा, बैलेंसिंग में रहेगा, आपके ऊपर कोई लोड नहीं आएगा। अगर आप मॉक देना बंद कर दोगे तो आपके अंदर जो है प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो चाहे भले ही आपके नंबर कम आए कोई दिक्कत नहीं, पर आपको मॉक देना रहना है। यहाँ पर रीजनिंग में हमने टोटल यहाँ आपने देख ही लिया कि इसके अंदर हमने जो है टोटल फोर्टी थ्री अटैम्प्ट किए, इसमें से हमका थ्री हमारे रॉन्ग हो गए थे, ठीक है। और ये सात क्वेश्चन जो अनअटेम्प्ट हैं वो वही क्वेश्चन है भैया, बार बार हम आपसे बताते हैं कि एनालॉजी हो गया, रीजनिंग, कि कोडिंग डिकोडिंग हो गई, ये ऐसे टॉपिक हो गया जो क्वेश्चन आपके फंस जाते हैं तो वही क्वेश्चन होते हैं ये, ठीक है। और बात करें जनरल अवेयरनेस में पचास नंबर, अगर आपका नॉर्मल एग्जाम में पच्चीस से तीस नंबर जनरल अवेयरनेस मेरा बहुत अच्छा नंबर है, क्योंकि पच्चीस से तीस नंबर अगर आपका आ जा रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है। और भैया बस यही है कि टेक्निकल में टेक्निकल में आपके कम से कम पैंसठ प्लस नंबर रहें, ठीक है, पैंसठ नंबर रहें। रीजनिंग में आपके फोर्टी फाइव नंबर रहें और पच्चीस से तीस नंबर आपके किस में रह जाएँ, जीएस में। तो कुल मिलाकर के सत्तर नंबर यहाँ, सत्तर नंबर यहाँ से टोटल मिलाकर के मतलब वन थर्टी प्लस नंबर अगर आपका आ जा रहा है प्री में तो बहुत अच्छा स्कोर है, इससे कोई दिक्कत नहीं रहने वाली, आपका आराम से प्री सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप सभी से विनम्र निवेदन यही है कि भैया आप लोग मॉक देते रहें, नंबर हमारे कम हुए हैं, इसको हम जानते हैं कहाँ पे क्या दिक्कत है, इसको हम और इम्प्रूव करेंगे और अच्छे से mock test nine mock test हमको टेन देना है और अच्छे से अपने मॉक को एनालाइज करना है। मॉक को एनालाइज भी करिए जहाँ कमियाँ हैं। देखो मॉक देते रहो, मॉक देने से क्या होगा कि आप देखो हंड्रेड परसेंट अगर आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी तो आप अच्छे नंबर ले आओगे, पर हो सकता है कि कुछ ना कुछ कमियाँ रहती हैं, क्योंकि मॉक टेस्ट वाला कभी ऐसा नहीं बना देता कि हाँ वो आपको आ जाएगा। पेपर भी इसी तरह सेट होता है कि आपका पचास साठ परसेंट सत्तर परसेंट कर लेता है, लेकिन जो बढ़िया से मॉक टेस्ट लगाया रहता है, क्वेश्चनों को बार बार इधर देखा रहता है, तो वहाँ पर दिमाग काम करता है, ठीक है। अभी कहने का मतलब क्या है कि आपने अपने नोट्स पढ़े हैं, मॉक नहीं दिए, मो नोट्स पढ़ लिए, खूब रिवाइज करने अच्छी बात है, लेकिन मॉक नहीं दोगे तो क्वेश्चन किस तरीके से वहाँ पे टैकल करना वो आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि अभी आठ से दस दिन है, आपको डेली मॉक देना है, मॉक आपको बंद नहीं करना है। तो मॉक टेस्ट नाइन में हमने बता दिया किस तरह मेरा नंबर है और कहाँ कमियाँ हैं। आपको लोग बस ये वीडियो सीरीज मैं इसलिए चलाया हूँ कि आप लोग ही मॉक दीजिए और जो है परेशान मत होइए। मॉक देने से जो प्रेशर होता है बहुत कम हो जाता है, आप समझ नहीं पा रहे हो। आप ये चीज़ एनालाइज करता मालूम पड़े जब आप रियल एग्जाम में बैठोगे तब फील होगा कि हाँ यार मॉक देने से क्या फ़ायदा होता है। भले आपके नंबर यहाँ पे कम आए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मॉक देने से बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। तो इस वीडियो को यहीं पे बंद एंड करता हूँ और मिलते हैं नेक्स्ट मॉक में। तब तक के लिए thank you, जय हिंद जय भारत।